बैड बक्स काफी चालाग होते हैं जो तुरंद दरार में छिप जाते हैं और दिन के उजाले में तो बाहर ही नहीं निकलते जिसका मतलब है कि वे एक इंसेक्ट है जिनने आपको कम नहीं समझना चाहिए पर आप और भी चालाग हो सकते हैं नेचर और साइन्स ने हमें अपने घरों से बैड बक्स को कंट्रोल करने और चुटकारा पाने के कई तरीके प्रदान किये हैं आपको सिर्फ ये जानना है कि आपको क्या करना चाहिए तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर से बैट बग्स से कैसे चुटकरा पा सकते हैं पर दोस्तों अब आगे बढ़ने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले Steem Away the Bugs Virginia Techs Entomology Department के अनुसार घर के चारो और स्टीम्ट को छोडने से बैट बग्स को बाहर निकालने में मदद मिल सकती है High Tiperatures पर स्टीम भी उनके लिए घातक हो सकती है Target the Bugs with a head dryer जैसे कि बताया गया है, heat, bed bugs को मारने में मदद कर सकता है यदि आपको bed bugs नहीं मिल रहे है, तो उनके अंडो को ढूंडे और अपने head dryer को high temperature पर set कर ले bed bugs अपने अंडो को इधर उधर नहीं करते हैं और आप उससे आसानी से ढूंड सकते है apply double sided tape bed bugs की line को ढूंडे और double sided tape वहां लगा दे insect tape से चिपक जाएंगे और जब पीने के लिए इनको blood नहीं मिलेगा तो धीरे धीरे या मर जाएंगे dry your clothes on high heat अगर आपके clothes brand new है, तबी भी आप उन्हें अच्छी तरह से धोले और high temperature पर उसे गरम कर दे मतलब की clothes को जली ही प्रेस कर ले जितना हो सके इस से आपके कपडों में जो bugs अल्डेडी मौजूद है वो मर जाएंगे इस process को आप रोजाना अपनाए अपने हर कपडों पर sprinkle some silica gel क्या आपने silica gel के उन packets को देखा है जो आपके नए जूते के डबों में आते है bed bugs को दूर रखने के लिए आप इन silica gel के packets का इस्तमल कर सकते है research के अनुसार gel bed bug की चलने से जो liquid निकलता है उसे soak कर लेता है keep your laundry in plastic bags आप bed bugs से अपने कपडों को बचाने के लिए plastic के laundry bags का उपयोग करे वहाँ आपके कपड़े safe रहेंगे make a trap using dry eyes root gears university के researchers द्वारा ये बताया गया है कि dry eyes से हम bed bugs को मार सकते हैं क्योंकि इन में से carbon dioxide निकलता है जो insects को attract करता है आप dry eyes को एक जग में भर दे और उसको चारों तरफ टेलकम powder डाल दे जब bugs वहाँ आएंगे तो वह मर जाएंगे तो दोस्तों ये थी कुछ जरूरी बाते जो आपको ध्यान रखनी चाहिए और अगर आपको भी bad bugs से चुटकारा पाना है तो आप इस वीडियो में दिखाए गए tips का यूज करे और bad bugs से चुटकारा पाले और अगर इस से जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में जरूर बताए और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share और subscribe जरूर करे और अगले वीडियो तक के लिए अलवेदा दोस्तों धन्यवाद